नमस्कार दोस्तों, मैं omprakash ausar। इस वीडियो पर हम आपको फिश फार्मिंग समझाने जा रहे हैं और छत्तीसगढ़ में जो सबसे सक्सेसफुल मॉडल है तालाब में मछली पालन का, वो समझाने जा रहे हैं। और यहाँ बहुत बड़े-बड़े तालाब हैं जहाँ पे हम खड़े हैं और यहाँ से आ, हम समझाएंगे कि किस तरीके से आप छत्तीसगढ़ पे मछली पालन कर सकते हैं और कौन से ब्रीड का कर रहे हैं। भैया ये भी समझाएंगे। भैया ये फार्म का क्या नाम है
रॉयल फिश फार्म रामपुर।
और जगह की हम बात करें तो
रामपुर ही है,
रामपुर है, ब्लॉक डोंगरगढ़ होगा, जिला राजनांदगांव, छत्तीसगढ़ है।
ब्लॉक डोंगरगढ़, जिला राजनांदगांव।
और भैया आपका परिचय?
मैं भावेश सिंह, यहीं से रामपुर का रहने वाला हूँ, निवासी हूँ, किसान हूँ, मछली की खेती करता हूँ।
अच्छा
राजनीति में भी हैं, जनपद अध्यक्ष के पद में हूँ अभी।
अच्छा, डोंगरगढ़ में कि डोंगरगांव?
हम्म, डोंगरगढ़।
डोंगरगढ़।
हम्म,
डोंगरगढ़ में भैया जनपद अध्यक्ष के पद पर हैं और उनसे डिटेल समझते हैं मछली पालन के बारे में। लेकिन उससे पहले कहूंगा, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें, जिससे इस तरीके के वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। अगर ये वीडियो फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो कर ले। नमस्कार भैया।
नमस्कार।
भैया ये कितने एकड़ पे करते हैं, कितने एकड़ का तालाब है आपका?
यहाँ पे सत्रह एकड़ है, बाकी और पच्चीस एकड़ में टोटल हमारी खेती है मछली की।
हम्म, हाँ।
बाकी और है, गांव में ही है।
अच्छा भैया, जैसे हम अभी छत्तीसगढ़ और देश में भी देखते हैं कि हमें तीन तरीके से मछली पालन दिखाई दे रहा है।
हम्म।
एक जैसे हमारे गांव में पुरातन करते थे वैसे तालाब वाला जहां पे हम खड़े हैं, एक अभी बायोफ्लॉक वाला, और कई जगह मैंने देखा है कि किसान बायोफ्लॉक की जो टंकी है उसको घुरवा में तब्दील कर दिया है, ऐसा भी मैंने देखा है। और कई जगह पोंड लाइनर वाला। तीन तरीके दिखते हैं, तो तीनों में से बेनिफिट किसमें ज़्यादा है?
बेनिफिट इसी में है, तालाब वाले में ही है जो आप बोल रहे हैं।
हम्म,
और बायोफ्लॉक बहुत ही टेक्निकल चीज़ है, उसको समझना, बाकायदा उसकी ट्रेनिंग होनी चाहिए, अधिकारियों को उसकी ट्रेनिंग देनी चाहिए, उसके बाद ही किसी किसान को शुरू करना चाहिए, और ना ही करे तो ज़्यादा अच्छा है।
अच्छा अच्छा भैया, एक सवाल और पैदा होता है यहाँ पे, आप राजनीतिक व्यक्ति हैं इसलिए मैं पूछ रहा हूँ।
हाँ। हम्म, हम्म, जी।
अभी मेरा चैनल फाइव ईयर हो गया और देश भर कवर करते रहता हूँ, छत्तीसगढ़ में नाइन्टी परसेंट कवर करता हूँ, गांव-गांव घूमता हूँ।
जी। जी। जी।
पाँच साल से जो बायोफ्लॉक कर रहे हैं जो हमारे यहाँ दाऊ लोग, उनको जब मैं बोलता हूँ कि भैया आपके फार्म में आ जाएं क्या, तो पाँच साल से बोल रहे हैं कि मेरा बायोफ्लॉक दिखाने लायक अभी नहीं है।
हाँ। जी। हाँ।
ठीक है, तो मेरा ये सवाल ये है कि जब वो फेलवर हो रहा है, वो सक्सेस नहीं दिख रहा है, फिर गवर्नमेंट उसको प्रमोशन पे मेलों पे क्यों लगा रही है?
गवर्नमेंट की सोच ये है कि जो बेरोजगार लोग हैं कम से कम जगह में बायोफ्लॉक शुरू कर लें, लेकिन दिक्कत ये है कि उसमें बाकायदा जो ट्रेनिंग होनी चाहिए, जो टेक्निकल उसमें वर्क है, वो नहीं लोगों को पता होता, इसलिए फेलुअर हो रहा है।
हाँ, जैसे कोई चीज़ फेलियर होता है फिर उसको साइड करने लगते हैं हम तो, लेकिन वो प्रमोशन पे लग ही रहा है और कहीं पास नहीं हो रहा है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ इस बात को।
नहीं, अब जो मेरे से आप बुलवाना चाह रहे हैं मैं अभी नहीं बोल पाऊंगा।
<laughs> ठीक है, तो मछली पे ही आते हैं। एक भैया और है। हाँ भैया, क्या परिचय?
मोर नाम अशोक वर्मा है और ग्राम ठाकुरटोला के रहवैया हूँ मैं, यही पास में है।
हाँ। हाँ भैया।
जी।
अच्छा, और भैया भी मछली और मुर्गी ये सब चीज करते हैं।
जी। जी।
ठीक है। आ, तो भैया छत्तीसगढ़ में सबसे ज्यादा सक्सेस कौन सा ब्रीड है?
तिलापिया है, आईएमसी है, पंकाज को भी ले सकते हैं।
हाँ।
ये सब तीनों चारों ब्रीड बहुत सक्सेसफुल हैं। अपने यहाँ का वेदर क्लाइमेट जो है मछलियों के लिए बहुत अच्छा है और बेरोज़गार लोग को इस फील्ड में आना चाहिए। मैं ऐसा चाहूँगा कि लोग इससे जुड़ें, ज़्यादा से ज़्यादा कमर्शियल खेती करें, फिशरीज़ में आएँ और अपना जीवन यापन बहुत अच्छे स्तर में लेके जाएं।
अच्छा। हाँ, हाँ। अच्छा भैया, अ, अभी जैसे हम आपके पास तालाब देख रहे हैं, इसमें ज़्यादातर क्या डला है?
तिलापिया और आईएमसी।
ये डला है।
हम्म।
आ, तलबिया का बिजनेस छत्तीसगढ़ में कैसा है?
बहुत बढ़िया तिलापिया का बिजनेस।
हाँ।
एमएम फिशरीज का जो सीड है वो आप लोग प्रीफर करें, डालें अपने तालाबों में।
हाँ।
हम सबसे अच्छा उन्हीं का सीड अभी छत्तीसगढ़ में उपलब्ध है।
हाँ।
एकमात्र अपने छत्तीसगढ़ में उन्हीं की जो हैचरी है वहाँ से आप ले सकते हैं सीड तिलापिया।
हाँ। तलबिया का, उसका हमने वीडियो किया हुआ है, वहाँ से आप एमएम फिश हैचरी देख भी सकते हैं।
जी। जी।
अच्छा भैया, इसी के साथ जैसे एक और, अ, फिश फार्मिंग का सिस्टम है केज कल्चर वाला, वो कहाँ करना चाहिए, कैसे करना चाहिए?
जी।
बहुत सारे छत्तीसगढ़िया मतलब लइका मन पूछा रहते मोला।
केज कल्चर जो है गवर्नमेंट का सब्सिडाइज योजना है और बड़े डैम में ही ये सक्सेस होता है क्योंकि पंद्रह फीट से ज़्यादा पानी चाहिए इसको और पानी वाली जगह डैम ही है, जो बड़ा डैम होता है उसी में पंद्रह से बीस फीट पानी आपको मिलेगा, इसलिए वहीं सक्सेस है डैम पे, छोटे तालाबों में नहीं लगता ये।
तो जैसे कोई आम छत्तीसगढ़िया की हम बात करते हैं, कोई तीस साल का लड़का है और गांव पे रहता है, आ, तो उसको तालाब करना चाहिए कि ठेके पे लेके कहीं केज कल्चर करना चाहिए, क्या ज़्यादा बेनिफिट होगा उसको?
जी। जी। शु- शुरुआत ठेके पे लेके करना चाहिए क्योंकि पॉन्ड बनाना बहुत महंगा है, तो लीज पे वो मिलते हैं तालाब, ले सकते हैं, कर सकते हैं।
हाँ। हाँ, जैसे गांव वाँव पे जो बांध वगैरह मिल रहे हैं उसको कर सकते हैं शुरुआती दौर पे।
जी। हाँ। जी। जी।
अच्छा, इसमें जैसे ये वाला हम देख रहे हैं भैया, ये इसमें कितनी मछली जो डली है और क्या साइज है ये?
जी। ये इसमें अभी दस से बारह हज़ार तिलापिया है, लगभग डेढ़ एकड़ का तालाब है ये, और लगभग अभी चार सौ पाँच सौ ग्राम साढ़े तीन सौ ग्राम तक इसमें तिलापिया हमारी हो चुकी है।
हाँ, हाँ। और ये वाला भैया?
ये अभी बारह तेरह एकड़ का तालाब है।
हाँ।
इसमें हार्वेस्टिंग हमारी शुरू हो गई है, आप कैमरा उधर दिखा भी सकते हैं।
हाँ, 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 उधर चल रहे हैं, हाँ।
और पाँच सौ ग्राम छः सौ ग्राम की तिलापिया इसमें निकल रही है।
तो तलबिया आ, कितना का होता है फिर सेल करने लग जाते हैं?
पाँच सौ ग्राम के बाद मार्केट साइज हो जाता है ये।
तो 500 ग्राम होने में कितना समय लेता है?
पाँच सौ ग्राम आज तो के समय में चार से पाँच महीना ही लग रहे हैं।
अच्छा, तो उतने से आ, फिर पाँच सौ से ग्राम कितना रुपया केजी पे जाता होगा?
हम्म। यहाँ से जो हमारे कोचिया ले जा रहे हैं वो 115 110 रुपये केजी में जा रही है यहाँ से, थोक थोक विक्रेता जो है।
अच्छा। तो केजी होने में कितना लग जाएगा फिर? आठ दस महीने?
नहीं, केजी का क- साइ, मार्केट साइज ही 500 ग्राम से शुरू है, तो हार्वेस्टिंग 500 ग्राम से हम लोग शुरू कर देते हैं इसका।
अच्छा। कर देते हैं।
हाँ,
तो फिर जैसे 500 ग्राम करने में कितना खर्चा आ जाता होगा?
500 ग्राम करने में लगभग 40 से 45 रुपये।
चालीस से पैंतालीस रुपये आ जाता है।
हम्म हम्म
फिर वो देगा कितना?
पैंसठ रुपये के आसपास जा रहा है।
अच्छा, ठीक है।
हम्म
तो इतना बीच का मार्जिन वो दे देगा।
हम्म हम्म हम्म।
ठीक है। तो सर भैया तलाबियों में ज़्यादा प्रॉब्लम आता है कि पंगास पे ज़्यादा प्रॉब्लम आता है, किसमें ज़्यादा आता होगा? मतलब किसको कौन सा सूट करता है? तालाब में सबसे सूटेबल मछली कौन सी है?
देखिए, सब सब मछलियों के लिए अलग अलग तरीके से किया जाता है। पंकाज भी पाला जा सकता है एक पाँच एकड़, चार एकड़, दो एकड़ के तालाब में। तो तलपिया के लिए एक एकड़ से शुरू होना चाहिए तालाब, इसमें अच्छा तरीके से किया जा सकता है।
हाँ हाँ। हाँ हाँ। अच्छा, जैसे भैया हम ये तालाब देख रहे हैं, ये तालाब को कुड़वाने का प्रोसेस क्या है? कैसा बेहतरीन तरीका होगा अगर कोई किसान करना चाहे, तालाब बनाना चाहे तो?
अब तालाब बनाने के लिए प्रोसेस तो वही है जो मशीनरी यूज़ होती है, चाहे आप ट्रैक्टर से करवाएं, चाहे आप टू टेन वगैरह लगवा के करवा लें, जेसीबी से करवा लें।
तो इसकी जैसे गहराई की हम बात करें तो कितनी है और कितनी पानी है और ऊपर का मेड़ कितना है?
मिनिमम तीन फीट पानी रहना चाहिए, चार पाँच फीट पानी अच्छा माना जाता है मछलियों के लिए।
हाँ, और ऊपर का मेड़?
मेड ढाई तीन फीट की। हम्म हम्म।
अच्छा, ये रहना चाहिए। ठीक है। तो आ, इसमें ऑक्सीजन वगैरह की कमी हो जाती है कि नहीं होती है?
नहीं, अब यहाँ पे तो नहीं होती क्योंकि अपन हाइट में हैं, तो यहाँ ऑक्सीजन की कमी नहीं होती है।
हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ।
बाकी ऑक्सीजन के लिए भी हम लोग यूज़ करते हैं, तो वो सब चीज़ें प्रॉपर वे से आप करेंगे तो आपको कोई तकलीफ आएगी नहीं।
हाँ। तो इसको फीड में क्या डाला चलाते हैं?
अभी फीड फिश फीड ही चल रहा है मैम, कई फीड है।
अच्छा, एमएम का ही फीड है।
हाँ,
क्या साइज का चलता है?
अभी फोर एम एम साइज़ का चल रहा है दाना।
हाँ। अच्छा, तो भैया इतना सारा तालाब आप करते हैं तो किसी सरकारी योजना का लाभ लिया है या कोई सरकारी योजना का लाभ नहीं लिया है फिर भी लोगों को बताना चाहें ऐसा?
सरकारी योजना का तो लाभ मैं नहीं लिया हूँ, और योजनाएं तो सरकार की बहुत अच्छी अच्छी हैं।
हाँ। हाँ।
केज में भी सरकार सब्सिडी 40-45% दे रही है, कुछ मित्र हमारे उसमें हैं, कर रहे हैं। और बाकी पॉन्ड आपको बनवाना है उसके लिए भी गवर्नमेंट मदद कर रही है, सब्सिडी उसमें भी है।
बाकी दाने के लिए भी करती है, बच्चे के लिए भी गवर्नमेंट सब्सिडी कर प्रोवाइड कराती है।
और मनरेगा के थ्रू भी होता है क्या भैया?
मनरेगा में आप बड़े तालाब नहीं बनवा सकते, छोटी डबरियां बनती हैं उसमें।
डबरी बनती है।
हम्म।
बड़े तालाब के लिए अप्लाई करना पड़ेगा मत्स्य विभाग?
मत्स्य विभाग
ठीक है, तो वो सबको मिल जाती है आसानी से?
सर
क्योंकि कोई कहेगा कि आप राजनीतिक व्यक्ति हैं तो आपको मिल गया, आपको थोड़ी मिलेगा। आसानी से मिलती है लोगों को?
मिल जाती हैं, बन ही रहे हैं तालाब तो।
मिल जाती है। हाँ, मिल जाती है।
हम्म।
ठीक है। आ, मार्केट के दृष्टिकोण से भैया छत्तीसगढ़ को फिश फार्मिंग में कैसे देखते हैं इसका फ्यूचर को?
बहुत अच्छा फ्यूचर है हमारे यहाँ। आज भी आंध्र प्रदेश से मछलियाँ आ रही हैं। हमारे नए लोग जब तक हम लोग इसका बढ़ाएंगे नहीं दायरा, तब तक बाहर से मछलियाँ आएंगी। और अभी अब बड़ा स्कोप है हम लोग के यहाँ।
हाँ। अच्छा, छत्तीसगढ़ में एक कहावत भी है कि छत्तीसगढ़िया मन कहते कि मछली चोरी हो जाते, ये एमे कतका सच्चाई है और क्या आ, एकर से बचे कैसे जाए?
देखिए, मछली के धंधा में जब आहू आपमन कोई भी भाई आए <clears throat> तो शुरू से जब अपन नर्सरी में बच्चा डालथन तो ओकर लिए बर्ड नेट, स्नेक नेट, नेट ये सब आप प्रॉपर यूज करके ही डालो। कभी चोरी कई प्रकार के होते हैं, मेढक भी आपके बच्चल खाई, सांप भी आपके बच्चल खाई, चिड़िया भी आपके बच्चल खाई।
हम्म।
तो ये सब चीज़ों से बचाना है।
हम्म।
ओकर बड़े होए के बाद तो चोरी की दिक्कत तो रही थे, हम्म, हम्म, होते तो वही बचाना है, वही वही लाभ है आपके, वही प्रॉफिट है जो चोरी से बचा ले होते।
हम्म, चोरी हो जाता है। अच्छा, हाँ, तो ये तो आपके यहाँ तो रहा तो आदमी मन जैसे ये है और है, है ना?
हाँ, हमारे यहाँ है चार पांच लेबर डेली चौबीस घंटा रहते हैं यहाँ तालाब में।
हाँ हाँ हाँ, तो और आगे चलथन, वो एक ठो झापा लगा रही, जरा देख देते। ये दाना है ना भैया, क्या प्राइस है इसका भी?
हम्म। ये तिरालीस रुपये किलो आ रहा है अभी। हाँ, फोर्टी थ्री
तिरालीस रुपये किलो आ रहा है। अच्छा, और ये देख रहे हैं मछली इसमें डालते ही दिखाई देंगी। ये देखिए, इसमें भी तलपिया?
तलपिया।
ठीक है, ये भी तलपिया है। तो भैया क्या रेट है एमएम फिश हैचरी का?
तिरालीस रुपये के जी पड़ता है, पता है।
नहीं, ये तो हो गया, और इसका सीड अगर लेते हैं हम तो?
सीड आता है दो रुपये पीस पर पीस।
दो रुपये पर पीस तलपिया का।
हाँ जी जी।
ठीक है, और अगर पंगासियस वगैरह लेना चाहें तो?
वो भी ऐसे ही सेम प्राइस रहता है, डेढ़ दो रुपए का ही रहता है।
अच्छा,
साइज के ऊपर डिपेंड है कितना छोटा बच्चा है।
हाँ हाँ, कितना छोटा आप लेते हैं, कितना बड़ा आप लेते हैं।
हाँ हम्म, हम्म, पंकास का साइज के ऊपर है।
हम्म।
हम्म, तलपिया में तो दो रुपए के आसपास मिल जाता है आपको बच्चा।
अच्छा, तो अभी इधर पे लगा हुआ था वो जरा मैं दिखाता हूँ।
हाँ,
इसी तरीके से जाली मारते हैं भैया, मारते हैं तो?
अभी के गहराई ज़्यादा है यहाँ पे, बड़ा है तालाब तो गिलनेट से ही निकल सकती है यहाँ मछली अभी।
तो ये भी आपका प्राइवेट ही है?
हाँ, प्राइवेट।
अच्छा, ये भी भैया का प्राइवेट ही तालाब है। ज़्यादातर जो कर रहे हैं अपने ही तालाब पे कर रहे हैं।
हाँ, मेरा खुद का निजी तालाब। <clears throat>
आ, पानी के लेके कोई समस्या डोंगरगढ़ एरिया पे?
नहीं, हमारे यहाँ कोई पानी की समस्या नहीं है।
अच्छा, तो अगर धान की खेती और तालाब को अगर हम कंपेयर करके चलें तो किसमें ज़्यादा बेनिफिट निकल के आता है?
मुझे तो मछली में ही बेनिफिट ज़्यादा लगता है।
अच्छा, ये देखिए, तो इसको क्यों लगाया भैया?
ये हापा है, इसमें कलेक्शन कर रहे हैं, वहाँ से निकाल के इसमें डालते जा रहे हैं।
अच्छा, वो निकालते हैं फिर यहाँ लाके कलेक्ट करते हैं, फिर ये निकाल के सेल करते हैं।
हाँ हाँ हाँ, कलेक्ट कर रहे हैं। हाँ हाँ हाँ, सेल कर
तो अभी क्या साइज पे पहुंच गई होंगी ये?
ये 500 ग्राम है, 500-600 ग्राम।
500 ग्राम है। अच्छा ठीक है। और एक भैया और हैं हमारे साथ और जो हमको घुमा रहे हैं, क्या परिचय भैया आपका भी बता दीजिए जरा।
मैं देवेंद्र यादव।
अच्छा, कहाँ से हैं भैया?
मैं लाल बहादुर नगर, मेरा मूल निवास पुंगलानी है।
अच्छा, ये चिचोला के पास लाल बहादुर नगर है।
हाँ।
तो दोस्तों हम यहाँ से आपको मछली पालन समझा रहे थे, साथ में भैया केज कल्चर भी करते हैं। कहाँ पे करते हैं भैया?
केज कल्चर है, पनिया जोब जलाशय में है।
पनिया जो जलाशय में है, वहां से हम वीडियो लगा देंगे। तो धन्यवाद। मैं omprakash ausar। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो लाइक कर ले। धन्यवाद।
धन्यवाद।